Hey guys, this is Arthag and you are watching Vortex X स्वागाई दोस्तों आप सभी का एक और नए वीडियो गें तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि अगर आपके सिस्टम की जो power requirement है आप उससे काफी जादा wattage की अगर power supply लगा देते हो लेट से आपके जो system है उसकी जो power requirement है वो है 350 watt की अगर आप 1000 watt की power supply लगा दोगे तो क्या आपको system खराब हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है या फिर 350 watt के सामने आगर आप 650 watt की लगा दोगे तो तब भी कोई दिक्कत है या फिर नहीं होगी क्या आपको सिस्टम डामेज हो सकता है या फर नहीं हो सकता है इनी सब चीज़ों के बारे में इसी वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करूँगा तो चले उस तो फटाफट से इस वीडियो का बहुत हम शुरू करते हैं तो चले या फटाफट से हम वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं हमारे में टॉपिक के बारे में तो सबसे पहले मैं एक बहुत ही बेसिक सी चीज़ के बारे मात करना चाहता हूँ कि जो हमारी पावर सप्लाई होती है वो कनवर्ट करती है बाई अल्टरनेटिंग करन्ट को डेरेट करन्ट के अंदर जो हमारे घर के स्विच बोर्ड होते हैं जिसके अंदर आपनी पावर केबल लगाते हैं अपने सिस्टम को अन करने के लिए उससे भाई वो वो AC to DC convert करके हमारे जिस भी component को जितनी power चाहिए होती है वो उसको deliver कर देती है और जो power supplies होती है वो अलग-अलग capacities की आते हैं बतला वो कितना power deliver कर सकती हैं 450W, 500, 500, 500, 600, 1000W, 1300W, 1500W तक की power supplies आती हैं तो अगर हम जादा की लगा लेंगे मान लीजे कि यह जो हरा system है उसकी power requirement है व इसकी उपर में video already बना चुक है देखनी है तो भाई उपर link आई बटन में मिल जाएगा आप लोग आप लोग जाके देख सकते हैं उस वीडियो को तो अब back to the topic ठीक है हम बात करते कि अगर हम जादा की power supply लगा लेंगे लेट से आपकी जो system requirement है वो है वाई जो system की power requirement है वो उसी चीज़ के बारे हम बात करते हैं simple सा एक line में जवाब देता हूँ हाँ आप लगा सकते हूँ कोई दिक्कत नहीं अगर आपकी जो system की requirement है वो 350 watt और 450 watt की है न तो आप बहुत अराम से 1000 watt की power supply लगा सकते हूँ कोई दिक्कत नहीं है अराम से चल जाएगा बहुत लोग य चाहिए वो 300 watt चाहिए तो उसमें से 300 watt ले लेगा बाकी छोड़ देगा ठीक है वो बाकी उतना उसमें से draw ही नहीं करेगा उतना current जो आपका system होगा जितना उसको चाहिए होगा वो उतना current आपकी power supply से draw कर लेगा आपका system तो यह मत सोचा अगर हो कि 1000 watt की 1000 watt मेरे components के अंदर चाहिए तो मेरे component खराब हो जाएगा ज्यादा current आने के वज़से नहीं ऐसा नहीं है जितने की जरूरत होगी उसको उतना ही मिल जाएगा अब आपको इस चीज में दो बातों का ध्यान रखना है अगर आप ज्यादा वोट की power supply लोगे तो आपकी जो efficiency होगी वो decrease हो जाता ना होती माइना सा 19-20 का फरक आएगा ज्यादा ऐसा कुछ खास फरक नहीं आएगा दूसरी बात जो कि obviously सबको पता है कि भाई महेंगी आएगी power supply अब मेरे को नहीं पता आपके पास ज्यादा वाट की power supply यार कहां से हो सकता है आपको free में मिल गई हो कहीं से आप अप पास वाट की power supply जितने की आती है ना उसी सेम प्राइस के उपर आपको 600 वाट की मिल रही है तो क्यों ना हम 600 वाट ले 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 future upgradability भी हो जाएगी तो हो सकता है आप कोई भी reason हो सकता है जिसके वेज़े से आप ज्यादा वाट की power supply लगाना चारे वो तो खेर आपको पता हो झाचें